Different way to say I am hungry. First phrase I have, I am freaking hungry. Means, मैं भूख से तडप रहा हूँ, पागल हो रहा हूँ, जब आपको बहुत जोरो से भूख लगी रहती है और दिमाग चलना बंध हो जाता है. तो आप बोलेंगे, I am freaking hungry. Example, A, B को बोल रहा है, I am freaking hungry, please give me something to eat. तो बी बोल है, sure thing is this, ज़रूर, यह लो, खालो. Second phrase I have, my stomach is touching my back. Means, मेरा पेट गुसा जा रहा है. इसका मतलब ऐसा नहीं कि पेट गुस गए अंदर. इसका मतलब यह है कि भूख इतनी जोर से लगी हुई है कि पेट बिलकुल ही अंदर चला गया है. बिलकुल इसके अंदर खाना नहीं है. तो you can use this phrase, my stomach is touching my back. Example A, B को बोल रहा है, what's happened to you? Why are you not concentrating on your work? तो B बोल रहा है, because my stomach is touching my back. I need something to eat. तो B बोल रहा है कि मेरा पेट अंदर तक चला गया है, मैं इस मुझे बहुत भूख लगी है. I need something to eat. मुझे कुछ खाने को चाहिए. Next phrase I have, I am packis. मुझे हलकी भूख लगी रहती है. जब आपको हलकी भूख लगी रहती है, मुझे कुछ snacks खाने की इक्षा होती है. तो आप इस phrase को use कर रहा है, I am packis. Example A, B को बोल रहा है, I am packis right now. I need a bite to eat. Means मुझे इसमें हलकी सी भूख लगी है, मुझे कुछ bite, मतलब कुछ टुकरे, थोड़ा सा खाने की ज़रूरत है. तो B बोल रहा है, here has some chips. ये chips है. Next phrase I have, revenues. Revenious means जब बहुत ज़्यादा भूख लग लगती है, इतनी तेज में भूख लगती है, कि माया दिमाग कलना बंद कर सकते है, तो आप इस phrase को use करिए, I am revenues. Example, A, B को बोल रहा है, what are you doing in the kitchen, kitchen में क्या कर रहे हो? तो B बोल रहा है, I am cooking something because I am revenues. Means मैं कुछ cooking कर रही हूँ, क्योंकि मुझे बहुत ही ज़्यादा से भूख लगी हुई है. Next sentence I have, I am starving. Means मैं भूख से मरा जा रहा हूँ, जब बहुत भूख लगती हुई है, तो I am hungry के बज़ा है, आप बोलिये, I am starving. Example, A, B को बोल रहा है, I will not be done with this meeting yet, I am starving. तो B बोल रहा है, yes, you are done, now you can go. हाँ, तुम्हारा काम हो गया है, तो जा सकते हो. Next sentence I have, I am famised. Famised means मेरे पेट में चूहे कुद रहे हैं, इसका लिटरली ऐसा महीं नहीं होता है कि पेट में चूहे कुद रहे हैं, means आपको बहुत ही भूख लगी हुए, बहुत ही कुछ खाने का मन हो रहा है, तो ये एक फ्रेज है, I am famised. Example, A, B को बोल रहा है, Hey, don't you have anything in the frizz to eat? I am famised. क्या फ्रेज में कुछ भी खाने को नहीं है? I am famised. मुझे बहुत ही भूख लगी है. तो B बोलता है, Yes, I have. हाँ है, there is some fruits that you can eat. कुछ fruits है, you can eat. तुम खा सकते हो. Next phrase, I am so hungry. I could eat a horse. मतलब मुझे बहुत ही जोरे सी भूख लगी है. इसका ऐसा मतलब नहीं है कि हम हमें horse खाने का है. Horse means horse बहुत खाना खाते हैं. इसलिए बोलते हैं कि मुझे बहुत जोरे वाली भूख लगी है. Example, A, B को बोल रहा है, is luns ready yet? Could eat a horse. क्या luns ready है? तो B बोल रहा है, coming right now. अभी आ रहा है. Next phrase, I have, I am hungry as wolf. इस मुझे बहुत जोरे सी भूख लगी हुई है. Example, A, B को बोल रहा है, do you want to eat something? तो B बोल रहा है, yes, please, I am hungry as a wolf. हाँ, मुझे बहुत भूख लगी हुई है. Next phrase, I have, I am hungry as a bear. Bear means मुझे बहुत ही भूख लगी हुई है. Bear बहुत ही खाना खाते हैं. इसलिए यहाँ पे इस phrase का use किया गया है. Example, A, B को बोल रहा है, hey, when is dinner going to be ready? I am hungry as a bear. कब dinner ready होगा मुझे? बहुत ही जोरो से भूख लगी है. तो B बोल रहा है, in just 5 minutes, बस 5 minutes में. Next phrase, I have, I have got the munches. Munches मतलब, मुझे कुछ खाना है, छोटा मोटा, जो छोटी मोटी भूख लगी रहती है, उसके लिए इस phrase को use किया रहता है. Example, A, B को बोल रहा है, hey, I have got the munches, मुझे हलकी सी भूख लगी है. Do you have something to eat? किया तुम्हारे पास कुछ खाने को है? तो B बोला, yes, there are some chips in the closets that you can eat. हाँ, closets में कुछ chips है, तुम खा सकते हो. Next phrase, I have, I need food, means, मुझे खाना है. यह आप simple way में use कर सकते हैं. Example, A, B को बोल रहा है, I need food. तो B बोला है, okay, wait for some time, कुछ time इंतिजार करो. Next phrase, I have, I need something to eat, means, मुझे खाने को चाहिए. इसका भी use आप simple way में बोल सकते हैं, instead of saying I am hungry, you can use this phrase. Example, A, B को बोला है, hey, I need something to eat, मुझे कुछ खाना चाहिए. तो B बोला है, okay, have some apples. ठीक है, यह कुछ apples खालो. That's all for today, thank you.